दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल स्वास्ते एवं वास्तु टिप्स को और साथ ही दबाईए इस बैल आइकन को ताकि आप पासके हमारी वीडियो का नोटिश्फिकेशन सबसे पहले नमश्कार दोस्तो ड्राय माौत या जीब का सूखना काफी आम समस्या है, और साथ ही इसका घरेद उपचार भी काफी असान. मुँ में लार बनने की प्रिक्रिया कम हो जाने पर ड्राय माउत यान दिग्या मूH सूखने की समस्या उत्पन होती है और कई दिनों तक जागना, पोश्टिक खान पान की कमी या ऐसी डिटी आदी के कारण मुह की लार कम बनती है। और इस समस्या के समधान के लिए आप कई तरह के घरेलों उसके अपना सकते हैं। दोस्तो ड्राइ माउथ की समस्या की मुख्य वजा है डिहाइडेशन। इसलिए ऐसी समस्याउतपन होने पर सबसे पहले तरहल पदारतों का सेवन बढ़ा दे। इससे आपका शरीर हाईडरीटिटर रहेगा और ठीक प्रकार से हाइडरेटिट होने के कारण शरीर के लिए सलाइवा उतपन करना आसान होगा और यह समस्या ठीक हो जाईगी। इसके अलवा तेज लाल मिर्च ड्राई माउट की समस्चे के लिए काफी अच्छा घरेलू उपचार है यह हैं आपके टेश्क बड को भी दुरुस्त करता है जिससे आप मीठे नमकीन तीके और कड़वे के बीच बहतर तरीके से अंतर कर पाते हैं इसके लिए आप इसे उंगली पर लगाकर अपनी जीब पर लगाएं कुछ देर के लिए जीब जलेगी लेकिन इससे आपके सलाईवा ग्लैंड्स सक्रिये हो जाएंगे इसके अलावा इसे आप अपने सूप और सलाद में डाल कर भी खा सकते हैं दोस्तों आप सौफ का इस्तवाल कर सकते हैं सौफ का उपयोग सलाईवा के परवा को बढ़ाता है और आपको ड्राई माउट की समस्य से रहात मिलती हैं इसके अलावन नीमगू का जूस मूँ के अंदर सलाईवा का उत्पादन बढ़ाता है और ड्राई माउट की समस्था से राहत दिला सकता है। इसके लिए एक ग्लास पाने में आदा नीमगू का रस मिलाया और थोड़ी सी शैद भी और दिन भर इसे पाने में घुट घुट पीते रहें। साथ ही ड्राई माउट से लड़ने के लिए इलाईची बहुती बढ़िया घरेलू आयूरवेदी कुपचार है। इलाईची को मुँ में चबाने से मुँ के अंदर गीला पनाता है और सास की बदबू भी खतम होती है। जब भी आपको आपका मुँ सूखा सूखा लगे तब आप एक दो इलाईची मुँ में रखकर चबा लें। तो दोस्तो ये थी छोटी सी जानकारी जीब के सूखने या ड्राइ माउथ होने के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर अवश्यकरे साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद दोस्तो आपका दिन शुब हो।